नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल, चैनल नंबर 10 और हमारा यूट्यूब चैनल जो है N C E R T P M eVidya class number 10। और आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव इंटरेक्शन में, जिसमें हम बात करेंगे टेंथ स्टैंडर्ड के Social Science के स्टूडेंट्स के लिए। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम आपके साथ साझा करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है Everyday Life, Culture And Politics, यानी कि रोजाना की जिंदगी, संस्कृति और राजनीति। तो किन की ज़िंदगी की हम बात कर रहे हैं, कौन सा एरा यानी कि समयकाल पर हम बात करेंगे और राजनीति पर बात करेंगे। और इनके अलावा हम और भी कई बातें इस आज के सत्र में जानने वाले हैं। ख़ासतौर पर हम बात करने वाले हैं मुद्रण की। तो मुद्रण ने किस तरह से क्या बदलाव लाया, क्या सामाजिक बदलाव आए और कौन-कौन सी चीज़ें इसमें आप सभी बच्चों को जानना ज़रूरी है, आपको बताएंगे हमारे विशेषज्ञ जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो चलिए उनसे हम आप सभी का परिचय करवाते हैं। आप हैं डॉक्टर साईनाथ कबाड़े सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अपने सभी देखने वालों को हम बता दें कि सर असिस्टेंट प्रोफेसर हैं department of education in social sciences NCERT New Delhi से। और अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न आ रहा हो बच्चों, अगर आप इस पाठ के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं या फिर आप इसके बारे में कोई अपनी बात ही हमसे साझा करना चाहते हैं तो आप बेझिझक हमसे जुड़ सकते हैं हमारे विभिन्न माध्यमों के द्वारा। आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप हमें ईमेल के माध्यम से भी अपनी सभी प्रतिक्रियाएं और प्रश्न हम तक पहुंचा सकते हैं। आप हमें ईमेल कर सकते हैं D T H dot class tenth at the rate C I E T dot N I C dot I N पर। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर हैं यानी कि N C E R T P M eVidya class number 10 पर हैं तो लाइव चैट बॉक्स में जाके अपना कमेंट ड्रॉप कर सकते हैं। ये सबसे तेज़ माध्यम है हमसे जुड़ने का और हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बातों के साथ, अपने प्रश्नों के साथ आप हमसे हमारे इस लाइव इंटरेक्शन में जुड़े और इसका हिस्सा बने। तो जब तक आप हमसे अपनी बातें पूछते हैं, अपने प्रश्न हम तक पहुंचाते हैं, हम साईनाथ सर आपके पास आएंगे। यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे, हम बात कर रहे हैं रोज़ाना की ज़िंदगी, संस्कृति और राजनीति पर, जो एक बहुत ही हम कह सकते हैं कि वास्ट टॉपिक हो जाता है और हमारे बच्चों को जो खासतौर पे इतिहास के छात्र हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी और महत्वपूर्ण चैप्टर है। तो यहाँ पर हम आपसे पहले इस पाठ का हम इंट्रोडक्शन जानना चाहेंगे आपसे, ताकि हम इस सत्र की शुरुआत कर सकें।
यस, धन्यवाद। अ, आज की इस सत्र में हम कक्षा 10 विषय इतिहास और इस पाठ का, अ, खंड क्रमांक है 3, जो कि रोजाना की जिंदगी, संस्कृति और राजनीति के संदर्भ में है। इस सत्र में हम इसके बारे में जानेंगे।
इस इस खंड में हम देखते हैं कि मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया, इसके बारे में चर्चा हुई है और इस पे मुद्रण यह पाठ का केंद्र रहा है। मुद्रण संस्कृति क्या है, मुद्रण का इतिहास क्या है, इसके बारे में चर्चा हुई है। हम देखते हैं कि हमारे जो रोज़ की जो आ, हमारा जीवन है उसमें हम देखते हैं कि हमारे आसपास कुछ किताबें, कुछ प्रकाशक चित्र, कुछ प्रतिमाएं, कुछ वृत्तपत्र, ऐसे पाठ्यपुस्तक, ये सभी हमें देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन हमें इसके देखने के बाद हमें एक प्रश्न चिन्ह हमारे मन में आता है कि ये कैसे बनाया जाता है, इसका काम कैसे होता है, मुद्रण कैसे होती है, छपाई कैसी होती है। और उसके बाद आगे का प्रश्न आता है कि ये कब से शुरू हुआ, इसका इतिहास क्या है। तो इसके बारे में ही जानकारी इस पाठ में हमें दी गई है, जो कि बहुत रोचक हमें इतिहास यहाँ मालूम पड़ता है। जैसे कि हम पाठ का परिचय शुरू में लेंगे और जानेंगे कि इसका जो इतिहास था कैसे आगे बढ़ा। मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया, उसके बाद शुरुआती छपी किताबें, इसमें शुरुआती जो किताबें छपी जाती थी उसके बारे में चर्चा हुई है, जो कि अलग-अलग देशों में कुछ किताबें छपने का कार्य उन्होंने शुरू कर दिया था, उसके बारे में चर्चा हुई। जैसे उदाहरण स्वरूप जापान में मुद्रण, यहाँ पे ये चर्चा मिलती है। उसके बाद यूरोप में मुद्रण का आना, जैसे कि गुटेनबर्ग, इन्होंने जो प्रिंटिंग प्रेस बनाई उसमें कुछ बदलाव लाए और एक आधुनिकता उसमें उन्होंने निर्माण किया और उसके बाद मुद्रण की क्रांति आई और उसका असर पूरे हमें विश्व में दिखाई देने लगा। इसमें इसका असर जो है नया पाठक वर्ग, उसके बाद धार्मिक विवाद और प्रिंट का डर और मुद्रण और प्रतिरोध, इसके बारे में चर्चा हुई है। जो मुद्रण में क्रांति हुई, छपाई में क्रांति हुई, उसमें बदलाव हुए, उसमें आसानी आई, उसमें गति आई, इसका उपयोग या परिणाम जो वो हम देखेंगे तो वो है नए पाठक वर्गों का, इसको पाठक वर्ग जो है इनको उसका बहुत फायदा हुआ, क्योंकि उनको अलग-अलग विचारधाराएं पढ़ने के लिए प्राप्त हुई। धार्मिक विवाद भी हम यहाँ देख सकते हैं और बाद में हम देखते हैं कि पढ़ने का जुनून जो था तो उनको ये सहयोग प्राप्त हुआ। इसमें दुनिया के जालिमों अब हिलोगे तुम, इस उपघटक में हम देखते हैं कि दुनिया में जो भी कुव्यवस्थाएं थी, जो अत्याचार था, शोषण था, जुल्म था, वो करने वाले वर्ग के विरोध में कुछ आवाज़ उठाने वाले भी कुछ यहाँ पे हमें छपाई के द्वारा कार्य दिखाई देते हैं और इन्होंने उनके विरोध में कुछ संघर्ष निर्माण किया था। मुद्रण संस्कृति और फ्रांसीसी क्रांति, हम इस पाठ में मुद्रण के कारण जो क्रांतियाँ हुई है उसको सहयोग कैसे मिला, इसके बारे में भी चर्चा यहाँ दिखाई देती है।
जी।
19वीं सदी में कुछ मुद्रण और छपाई के कारण बच्चे, महिलाएं और मजदूर, इनके प्रश्नों पे बातचीत बढ़ी, इनके समस्याओं पे कुछ लिखना शुरू हुआ और इनके समस्याओं पे चर्चाएं, संवाद आगे बढ़ी। इस पे भी चर्चा यहाँ दिखाई देती है। नई तकनीकी के बारे में भी यहाँ चर्चाएं हुई है। बाद में जो महत्वपूर्ण है हमारे लिए, जैसे कि ये मुद्रण और छपाई भारत में कैसे आई और इसका प्रसार और प्रचार कैसे हुआ। लेकिन भारत में जो मुद्रण और छपाई आई, लेकिन उसके पहले कुछ छपाई होती थी क्या, उसके बारे में भी यहाँ जानकारी दी दी गई है। जैसे कि पांडुलिपियाँ के बारे में बताया गया है। उसके बाद छपाई भारत में आई, तब उसमें यूरोपियन के कारण जो मुद्रण का कार्य चला उसमें कुछ बदलाव आए, उसके बारे में चर्चा यहाँ दिखाई देती है। धार्मिक सुधार और सार्वजनिक बहसें बहस, इस पे हम देखते हैं कि जो धर्म में सुधार की ज़रूरत थी, सार्वजनिक जो भी समस्याएं थी, उस पे भी जो यहाँ चर्चा हुई हुई दिखाई देती है। प्रकाशन के नए रूप और महिलाएं और मुद्रण, प्रिंट और गरीब जनता, प्रिंट और प्रतिबंध, ऐसे विषयों के आधार पर भी प्रिंट और ये सारे विषय इस पे चर्चा हुई दिखाई देती है।
जी, तो ये तो बात हुई कि इस पाठ के परिचय के बारे में और आप सभी को पता चला कि हम इस पाठ में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं।
ये
सब मुद्रण की विशेष तौर पर बात की गई है इसमें, तो हम आपसे जानना चाहेंगे मुद्रण के इतिहास के बारे में, कहाँ से शुरुआत हुई, कैसा इसका प्रचार प्रसार रहा, ये आप हमारे सभी दर्शकों तक पहुँचाएं सर।
ये हाँ, ये ये तो ये बहुत बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। ये जानने के बाद हम मुद्रण क्या था, मुद्रण का इतिहास क्या है, शुरुआत कैसे हुआ, उसका प्रचार प्रसार कैसे हुआ और हमारे भारत में इसका प्रचार कैसे हुआ और हमारे आसपास जो भी हम छप प्रकाशित मुद्रण या छपाई देखते हैं तो उसमें कैसे योगदान उसका रहा, ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो हम देखते हैं कि शुरुआत में चीन, जापान, कोरिया यहाँ पे कुछ उन्होंने मुद्रण को विकसित किया था, उन उसके आविष्कार उन्होंने लाए थे और वहाँ से मुद्रण का विकास हुआ और आगे बढ़कर फिर वो इटली और उसके बाद जर्मनी में उसका विकास हुआ दिखाई देता है। जर्मनी में <clears throat> गुटेनबर्ग ने उस पे उनमें बहुत सारे बदलाव लाए, उसमें बहुत सारी क्रांतियाँ लाई और मुद्रण और छपाई में गति प्राप्त हुई। और इसके आधार पर हम देखते हैं कि भारत में जो यूरोपियंस व्यापार के कारण आए थे, उन्होंने भी ये छपाई और मुद्रण की शैली भारत में लाई और भारत में इसका विकास और प्रसार हुआ। जैसे कि भारत में पुर्तगालियों ने छपाई का छपाई की मशीनें, यंत्र इसका उपयोग किया, लेकिन बाद में भारतीयों ने भी ये यंत्र और कुश शैली अवगत की और इसका उपयोग उन्होंने भी करना शुरू कर दिया। इस इसके कारण हम भारत में जो छपाई और मुद्रण इसका विकास हुआ दिखाई हमें दिखा देखता है।
जी।
हम आ, हमारे पाठ्य पुस्तक में कुछ बहुत रोचक ऐसे चित्र हमें दिखाई देते हैं, जिसके आधार पर हम प्रिंट और मुद्रण के बारे में और अच्छी तरह से आ, हम जान सकते हैं। जैसे कि प्रिंट के आने से पहले पुस्तक का निर्माण यह चित्र दिया गया है। इस चित्र को देखते ही हमें पता चलता है कि ये जो प्रिंट मुद्रण छपाई की जो पद्धति थी वो विकसित होने के पहले कैसे इस पे काम हुआ जाता था। तो हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग इसके लिए कार्य कर रहे हैं, जुटे हुए हैं। इसमें हस्ताक्षर बहुत महत्वपूर्ण था और ये शुरुआत में पढ़ा जाता था, सुना जाता था और उसको लिखा जाता था। उसके बाद उसमें हस्ताक्षर के साथ-साथ चित्रलिपि भी बहुत महत्वपूर्ण थी और ये बहुत दीर्घकालिक कार्य था। एक किताब बनाने के लिए बहुत सारा समय इसमें बीतता था।
त्रिपिटिका कोरियाना का भी एक चित्र है जिसमें हम वुड ब्लॉक्स देख सकते हैं। ये जो त्रिपिटिका है, जो कि बौद्ध धर्म में त्रिपिटिका, बौद्ध धर्म का जो धर्म ग्रंथ है त्रिपिटिका, उसमें जो हमें तत्वज्ञान मिलता है उसको हम देखते हैं कि चीन, जापान और कोरिया में उन्होंने वुड के लकड़ियों के पट्ट पे लिखा और उसको सुरक्षित किया, उसको वुड ब्लॉक्स कहते हैं। उसके बाद जिक्की, जो कि कोरिया का एक किताब है, उसका चित्र हमें दिखाई देता है। तो ये क्या है? तो हम देखते हैं कि आ, इसमें जो जानवर के चमड़ों से बनाया गया ये किताब है जिस पे कुछ लिखा गया है और इसको जिक्की कहा गया है। योहान गुटेनबर्ग का भी हमें चित्र दिखाई देता है जिसने जर्मनी में आ, हमारे छपाई और मुद्रण में क्रांति लाई और उन्होंने इसमें बहुत आसानी और आधुनिकता हमें निर्माण किया दिखाई देता है। गुटेनबर्ग के प्रिंटिंग प्रेस के बारे में भी एक चित्र यहाँ दिखाई देता है जिसे स्क्रू से एक लंबा हैंडल हम यहाँ देख सकते हैं और जो स्क्रू घुमाकर हम प्लेटिन को गीला कागज़ पर दबा कर उस पर छपाई करता एक व्यक्ति हमें दिखाई देता है। इसके कारण प्रिंटिंग में और छपाई में बहुत बड़ी आसानी आई, गति आई और इसके कारण हम देखते हैं कि जो छपाई थी वो बहुत आसानी से और अधिक मात्रा में होने के लिए मददगार, सहयोगपूर्ण हुआ दिखाई देता है। एक मुद्रक की वर्कशॉप की वर्कशॉप का भी चित्र हमें दिखाई देता है जिसमें मुद्रण या छपाई का जो केंद्र है और वहाँ पे जो कार्य चलता है उसके बारे में हम जान सकते हैं कि व्यक्ति समूह क्या कार्य कर रहा है। कुछ छपाई के लिए कार्य कर रहे हैं, कुछ प्रेस के लिए कार्य कर रहे हैं और बहुत सारा यहाँ पे व्यक्तियों की, मनुष्य बल की आवश्यकता इसमें दिखाई देती है। प्रिंट के आगमन का उत्सव चित्र भी दिखाई हमें देता है पाठ्यपुस्तक में कि प्रिंट का जो आगमन हुआ, छपाई और मुद्रण में जो क्रांति और बदलाव आए, उसके कारण जो प्रिंट होने लगा था उसके आगमन का उत्सव और प्रिंट का महत्व बढ़ाने के लिए कुछ उत्सव चित्र हम देख सकते हैं। इसमें जो अलग-अलग राष्ट्रों ने इसको मान्यता दी, इसका सहयोग किया, उसके कुछ चित्र यहाँ दिखाई देते हैं। स्वर्ग में देवताएं दिखाई देते हैं जो कि इस प्रिंट को, छपाई को, जो मुद्रण की क्रांति है उसको उन्होंने सहयोग दिया, ऐसा दिखाने का प्रयास इस चित्र में हुआ है।
जी।
फ्रांसीसी क्रांति के पहले कुलीन वर्ग और आम जन, इसके बारे में भी एक चित्र है। इस चित्र में हम जान सकते हैं कि जो कुलीन वर्ग है वो आराम से, चैन से अपना जीवन व्यतीत कर रहा है, विलासी जीवन बिता रहा है, लेकिन उसके विरोध जैसा चित्र नीचे दिया गया है, जैसे कि कामगार या किसान बहुत कष्टपूर्ण जीवन बिता रहे हैं और ये विरोधाभास दिखाने का प्रयास इस चित्र में छपाई के द्वारा दिखाने का प्रयास किया गया है।
जी सर, ये तो हमने चित्र देखा और हमने आपसे जाना कि किस तरह से मुद्रण का शुरुआत हुई, उसका प्रचार प्रसार हुआ, वो आपने बहुत ही अच्छे से हमें हमारे सारे दर्शकों तक पहुंचाया। हम यहाँ पे बात करना चाहेंगे क्योंकि जिस समय उसका प्रचार प्रसार हो रहा था उस समय संसार में, दुनिया में काफ़ी क्रांतियाँ भी हो रही थी, तो ऐसे में मुद्रण का क्रांति पर क्या प्रभाव पड़ा और मुद्रण क्रांति ने मुद्रण को किस तरह से हम कहें कि और ज़्यादा फैलाया, ये हम आपसे जानना चाहेंगे सर।
हाँ, तो आ, हम अभी जिस चर्चा हमने की है उसमें छपाई और मुद्रण के बारे में हमने जाना, जिससे कागज पर कुछ छपाकर हम संवाद कर सकते हैं। हमारे जो भी समस्याएं हैं, हमारे मन में जो प्रश्न आते हैं, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए जो बदलाव की आवश्यकता है, उसके बारे में उसमें हम आ, लिख सकते हैं। और ये जो क्रांतियाँ थी, सामाजिक बदल थे, उस पर उन्होंने बहुत बड़ा योगदान दिया। ये योगदान बहुत महत्वपूर्ण था क्योंकि जो भी बदलाव और क्रांति थी उसको उन्होंने गति प्राप्त की, सभी का मनोबल बढ़ाया। जो कि उदाहरण स्वरूप हम यहाँ फ्रांस की क्रांति दे सकते हैं। फ्रांस की क्रांति जो चल रही थी, समाज में बदलाव का विचार चल रहा था, राजनीतिक बदलाव का बदलाव की मांग हो रही थी, राजा का जो शोषण था, राजेशाही का जो शोषण था, उसके विरोध में समाज बोलने लगा था, संगठित होने लगा था। लेकिन कहीं तो उनको और एक कुछ शक्ति या सहयोग की आवश्यकता थी, जो कि इस छपाई मुद्रण ने प्राप्त कर दी। क्योंकि छपाई के द्वारा, मुद्रण के द्वारा समाज में संवाद बढ़ा, सम-, समाज के जो नेतृत्व आगे आए थे, उनके जो विचार थे समाज के लिए, समाज का जो शोषण चल रहा था उसका विरोध करने के लिए जो उन्होंने विचार दिए थे, वो कहीं तो छपाई के कारण आधार पर वो समाज में हर स्तर पर पहुँचने के लिए मदद मिला, मदद मिली। और जो शासन था उनको भी वो आ, स-, समाज के जो, आ, जो समस्याएँ थी, प्रश्न थे, उनको उनकी उन आ, उस आधार पर उसकी जानकारी प्राप्त हुई। इसके कारण हम देखते हैं कि फ्रांस में बहुत बड़ी क्रांति हुई, क्रांति को गति मिली, सहयोग मिला और हम इस क्रांति के आधार पर फ्रांस में बहुत बड़े बदलाव हुए दिखाई हमें देते हैं। हम यहाँ कुछ और अधिक चित्र हमें हम देख सकते हैं, हमें दिए गए हैं, जैसे कि रेलवे स्टेशन पर लगे विज्ञापन का एक चित्र है। हम देखते हैं कि कुछ चित्र और पोस्टर्स जो मुद्रण और छपाई के कारण ही इतने सुंदर आ, उसको बना बनाया गया था और ये विज्ञापन के लिए बहुत उपयोगी था। इससे बहुत सारे उपयोग आ, आ, उन्होंने किया, विज्ञापन किया और अपने जो भी उत्पाद थे उसकी जानकारी समाज तक उन्होंने दी। भारत में भी इस मुद्रण का, प्रकाशन का, छपा छपाई का प्रचार और प्रसार बढ़ा। शुरुआत में भी तो पांडुलिपि के आधार पर अरबी, संस्कृत और फारसी में हम पांडुलिपियों के आधार पर हस्तलिखित देख सकते हैं, लेकिन इस छपाई के कारण, इस मुद्रण के कारण हम देख सकते हैं कि भारत में अलग-अलग विचारधाराएं आगे बढ़ी, वृत्तपत्र बढ़े, किताब लिखना शुरू हुआ, अपने मन के जो विचार थे, महिलाओं की जो समस्याएं थी, बच्चों के लिए और उसके साथ-साथ कामगार, गरीब, इनके समस्याओं के लिए, भारत की आज़ादी के लिए, स्वतंत्रता के लिए यहाँ पे लिखना शुरू हुआ। उसको सहयोग मुद्रण और छपाई से प्राप्त हुआ दिखाई देता है।
जी, तो भारत में मुद्रण के इतिहास का आपने सर हमें थोड़ी सी जानकारी दी। हम यहाँ पे आपसे जानना चाहेंगे कि एक तकरीबन एक मिनट का समय हमारे पास है, एक डेढ़ मिनट के समय, और क्या बातें हैं जो आप बताना चाहते हैं भारत में मुद्रण के इतिहास के बारे में या फिर धार्मिक सुधार के बारे में सर?
भारत में हम देखते हैं कि जो यूरोपियंस आए थे उन्होंने छपाई और मुद्रण की ये शैली लाई और यंत्र लाया।
हम्म।
इसके कारण भारत में छपाई होना शुरू हुआ और भारत में हम देखते हैं कि इसका प्रचार प्रसार आगे बढ़ा, लेकिन भारत में और दुनिया में धार्मिक सुधार के लिए भी इसका सहयोग हुआ। धर्म में कुछ कुरीतियाँ थी, जो कि धर्म के धर्म ग्रंथों में तो ये नहीं था, लेकिन बाद के कालखंडों में इसका उपयोग समाज में हुआ और इसके बदलाव के लिए धार्मिक जो बदलाव आवश्यक थे, सुधार आवश्यक थे, छपाई और मुद्रण के आधार पर वो छपने लगा। उस पर समाज ने विचार करना, संवाद करना शुरू कर दिया। धार्मिक सुधार में छपाई और मुद्रण का भी बहुत योगदान महत्वपूर्ण रहा, ये दिखाई देता है।
जी जी। तो सर ये तो बात रही मुद्रण की, और हम काफ़ी बातें आपसे और जानते लेकिन समय हमें बिल्कुल जो है इजाज़त नहीं दे रहा है, अनुमति नहीं दे रहा है कि हम इस सत्र को आगे बढ़ाएं। लेकिन साईनाथ सर, हम यहाँ पर आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर कि आप स्टूडियो आए और आपने हमारे सभी देखने वालों को इतनी अच्छी जानकारी दी मुद्रण की। क्या बहुत ही संक्षेप में आप कुछ और बात है जो इसमें जोड़ना चाहते हैं सर?
हाँ, कि अ, हम अ, एक अ, यहाँ पे एक्टिविटी ले सकते हैं, जैसे कि अ, हमारे समाज में जो प्रकाशनालय है, मुद्रणालय है, जहाँ छपाई का काम चलता है, जैसे कि वृत्तपत्र कहाँ से कहाँ छपते हैं, उस केंद्र में, उस स्थान में हम विज़िट कर सकते हैं, भेंट दे सकते हैं, वहाँ क्या काम चलता है, कैसे चलता है, ये देख सकते हैं, जान सकते हैं।
जी।
उनके सामने जो समस्याएं हैं वो भी जान सकते हैं। वृत्तपत्र जो है उसकी सूची बना सकते हैं, उनका जो वृत्तपत्र का जो डिज़ाइन है वो हम सब देख सकते, जान सकते हैं।
हम्म।
तो हम ये होमवर्क या एक्टिविटी यहाँ ले सकते हैं।
जी, तो हम ये एक्टिविटी ले सकते हैं और हम आप सभी से ये निवेदन करते हैं और एक्सपेक्ट करते हैं कि बच्चों आप सभी जाएंगे और लाइब्रेरी में जा कर के या पब्लिकेशन में जा कर के आप ज़रूर देखें एक बार। और साईनाथ सर, आपका एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद सर। यहाँ पर हम अपने सभी देखने वालों से कहेंगे कि हम मुद्रण के विषय में जानकारी ले रहे थे, मुद्रण का इतिहास हमने जाना और विश्व की क्रांतियों में किस तरह से मुद्रण ने प्रभाव डाला ये भी हमने जाना। एक छोटे से ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव इंटरेक्शन के साथ हम हाजिर होंगे जो कि साइंस के नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए टॉपिक रहेगा एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स। इस पर आपको विस्तार से जानकारी दी जाएगी और आपसे साथ हम विदा लें, लेकिन जाने से पहले एक बहुत ज़रूरी बात हम आपके साथ साझा करना चाहेंगे आप सभी देखने वालों के साथ कि आज जैसे कि आप सभी को पता है कि लोकदान का महापर्व, लोकतंत्र का महापर्व मतदान शुरू हो चुका है और हम आप सभी से निवेदन करेंगे कि जितने भी दर्शक हमसे जुड़े हुए हैं और जितने भी दर्शक 18 वर्ष या उससे ऊपर हो चुके हैं वो इस लोकतंत्र के महापर्व का हिस्सा ज़रूर बने और मतदान करें और बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लें। और ना केवल आप स्वयं जाएं बल्कि अपने परिवारजनों, अपने पड़ोसियों और अपने मित्रों को भी साथ ले जाएं और उन्हें भी आप इंस्पायर करें वोट करने के लिए। और इसी के साथ मैं रेणु भट्ट ले लेती हूँ आप सभी से अनुमति। नमस्कार।